हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 3 जून। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 3 जून 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में शुरुआत में हम लोग सबसे पहले कल का क्विकली रिवीजन करेंगे, उसके बाद आज की Current Affairs को विस्तार से जानेंगे रिवीजन के साथ। इसके बाद एंड में हम लोग फरवरी का रिविजन करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कल का क्विकली रिवीजन करेंगे। विश्व दुग्ध दिवस 1 जून को मनाया गया। टीसीएस के नए सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण कर लिया है के कृतिवासन ने। इसके अलावा महाराष्ट्र के अहमदनगर का नाम बदलकर अहिल्यानगर करने की घोषणा की गई है। भारत 2070 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जक देश बन जाएगा। एयरलाइन रेटिंग पुरस्कारों में एतिहाद एयरवेज को वर्ष 2023 की पर्यावरण एयरलाइन नामित किया गया है। ये यूएई की है। और अभी महाराष्ट्र ने नमो शेतकारी महासम्मान योजना शुरू किया। केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा फाइनेंशियल ईयर 2023 में जीडीपी का 6.4% बताया गया है। और वहीं अश्वनी कुमार ये यूको बैंक के नए एमडी और सीईओ नियुक्त किए गए हैं। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर तंबाकू विरोधी चेतावनियों को विनियमित करने के लिए विश्व स्तर में अग्रणी देश बन गया है भारत। और अभी आरआईएनएल के द्वारा ग्रीन टेक सेफ्टी अवार्ड 2023 ये इस जीता गया है। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से। अब आज की Current Affairs. तो पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसरो ने किस नाम से एक नेविगेशन सैटेलाइट लॉन्च किया? तो दोस्तों दरअसल अभी इसरो कुछ दिन पहले ही एक नेविगेशन सैटेलाइट लॉन्च किया था एनवीएस जीरो वन। अब ताजा अपडेट ये है कि ये सक्सेसफुली अपने ऑर्बिट में जो है वो पहुंच चुका है। अब अपने ऑर्बिट में ये चक्कर लगाना शुरू कर दिया है एनवीएस जीरो वन। इसके बारे में पूरा हम लोग जानेंगे। सबसे पहले तो जानो इसरो के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। इसरो भारत की स्पेस एजेंसी है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसने G S L V F twelve rocket से इसे लॉन्च किया था। किससे? G S L V F twelve rocket से, यानी जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया था। अपने पास दो रॉकेट था, कौन कौन सा? जी एस एल वी और पी एस एल वी, ठीक है ना, दो टाइप से रॉकेट थे। अभी कुछ दिन पहले ही एक और रॉकेट का सफल परीक्षण किया गया एस एस एल वी। इस तीनों के बारे में देखो अंतर क्या है। जी एस एल वी जो है ना, ये जियो सिंक्रोनस होता है, यानी कि ये पृथ्वी के कुछ इस प्रकार से इस प्रकार से ये चक्कर लगाता है, यानी जियो सिंक्रोनस के हिसाब से ये चक्कर लगाता है। और साथ ही साथ जैसे जैसे 24 घंटे में पृथ्वी अपना चक्कर लगाती है वैसे वैसे ये भी मतलब बिल्कुल आइडेंटिकल चलेगा, इसलिए जियो सिंक्रोनस कहते हैं। और पीएसएलवी जो होता है ये पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, यानी ऐसा लॉन्च व्हीकल जो इस प्रकार से चक्कर लगाएगा, अपनी पृथ्वी का इस प्रकार से चक्कर लगाता है। और एसएसएलवी एक स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है जो अभी जो छोटे सैटेलाइट है या कहें कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में जो मैक्सिमम लॉन्च करना होगा उनके लिए ये रॉकेट बनाया गया है और ये बहुत ही हल्का होगा, दो से तीन दिनों में ही तैयार हो जाया करेगा। इसरो इसका यूज कॉमर्शियल लॉन्चिंग में करेगा, ठीक है। ये तो तीन प्रकार हुए रॉकेट के। रॉकेट का काम क्या होता है? सैटेलाइट को ले जा करके छोड़ देना ऑर्बिट में, ठीक है ना। तो ये तीन टाइप के रॉकेट हुए, इनमें से जीएसएलवी वाला जो टाइप था एफ ट्वेल्व, इसको अभी हाल ही में यूज किया गया एनवीएस सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए। अब आपको रॉकेट तो समझ में आ गया, अब एनवीएस के बारे में जानो ये क्यों लॉन्च किया गया है। एक्चुअली में दोस्तों ये है एक नेविगेशन सैटेलाइट। नेविगेशन मतलब ये नेविगेशन प्रदान करेगा। जैसे लोगों को नेविगेट करना होता है, मतलब कि नेविगेशन मतलब राह दिखाना एक प्रकार से समझो। जैसे आप जीपीएस का यूज करते हो, जीपीएस यानी global global positioning system America का है ये, इसका यूज करते हो नेविगेशन प्राप्त करने के लिए, गूगल मैपिंग वगैरह के लिए। ऐसे ही भारत के द्वारा, इसरो के द्वारा एक अपना खुद का बनाया गया है, या कहें india का जीपीएस नाविक। नाविक तो जो india वाला नाविक है ना, उसके लिए ही ये एनवीएस सैटेलाइट है, उसको और मजबूत करेगा। ऐसे सात सैटेलाइट आज के टाइम पर ऑर्बिट में घूम रहे हैं जो नाविक को और मजबूत करते हैं डायरेक्शन वगैरह दिलाने में, ठीक है। तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से ये लॉन्च किया गया। तो देखो जो अपना नाविक है उसका पुराना नाम I R N S S था, ये भी अगर नाम से दिखाई दे तो कभी कंफ्यूज मत होना, ये नाविक ही है, इसका पुराना नाम है, ठीक है। Indian regional navigation satellite system इसे कहते हैं, तो इसी को अब नया नाम दिया गया है नाविक, ओके। तो ये इसी सैटेलाइट को रिप्लेस करेगी, एक सैटेलाइट को इनमें से, क्योंकि सात सैटेलाइट हैं अभी, उनमें से एक जो 2016 में लॉन्च हुई थी उसी को रिप्लेस करेगी, अब एक अपग्रेडेड मॉडल होगा। समझ में आई इतनी बात। इसरो के बारे में बात करें तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को स्थापित हुआ था, बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है, एस सोमनाथ जी इसके अध्यक्ष हैं, ओके। आगे बढ़ें, हाल ही में तेलंगाना स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया 2 जून को। बहुत बार मैं आपको बता चुका हूं, जब भी इसकी बात आती है, जिक्र आती है, तो आपको बताया जाता है कि 2 जून 2014 में ये आंध्र प्रदेश से अलग होकर के एक अलग से राज्य बना था। जब ये बना था तब ये उनतीसवां राज्य बना था। हालांकि अभी वर्तमान में तो 28 राज्य ही हैं। कारण इसके पीछे ये है कि दोस्तों पांच अगस्त को 5 अगस्त को 2019 को अमित शाह जी ने अनाउंस किया कि आर्टिकल 370 रिमूव किया जाएगा और इसके तहत जम्मू कश्मीर और लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया जाएगा, और तब से यूनियन टेरिटरी बन गया था। तो जब यूनियन टेरिटरी बन गया यानी कि एक राज्य की संख्या कम हो गई। यही वजह है कि अब 28 राज्य की 29 राज्य की जगह 28 राज्य बचे हैं। जब ये बना था लेकिन 2014 में, तब 29 राज्य हुआ था, तो ये 29वां राज्य बना था। अगर आपसे पूछा जाए तेलंगाना कौन सा राज्य बना था, तब आप बताएंगे 29वां राज्य बना था, ठीक है ना। इसको बनाने के लिए एक अधिनियम लाया गया था, बिल लाया गया था, बिल जा करके एक्ट बना और उसके तहत ये एक अलग से राज्य बना। तो उस अधिनियम के बारे में भी पूछा जा सकता है। आप बताएंगे आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2014। तो ये जब पहले बिल लाया गया था वो फरवरी 2014 में लाया गया था। हालांकि उसके पहले भी कई बार अप्लाई किया गया, लाया गया, लेकिन जो वाला फाइनल हुआ वो 2014 में फरवरी में लाया गया था। बाद में मार्च में राष्ट्रपति की मंजूरी मिली, दोनों सदनों में पास हुआ, उसके बाद जाकर के 2 जून 2014 को एक नया राज्य आता है अस्तित्व में, दैट इज तेलंगाना। तेलंगाना देखते हैं हम लोग मैप में कहाँ पर है। यहाँ पर आप देखो ये रहा तेलंगाना india के मैप में। हैदराबाद इसकी कैपिटल है और के चंद्रशेखर राव इसके ये सीएम है। जब से ये राज्य बना है तब से यही सीएम है। दो बार लगातार इन्होंने चुनाव जीता है, ठीक है। अभी इनके अलावा और कोई सीएम नहीं आया है इस राज्य का। गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन। झीलें हैं हुसैन सागर, निजाम सागर, भद्रकाली झीलें, ठीक है। लोक नृत्य में पेरेनी थांडवम है, बोनालू है। अच्छा, झीलों की संख्या यहाँ पर 33 है। विधानसभा में 119, लोकसभा में 17 और राज्यसभा में 7 सीटें जाती हैं। राजकीय फूल है टंगेडू, राजकीय पशु है चित्तीदार हिरण और राजकीय पक्षी है इंडियन रोलर। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 किसने जीता? तो इसको जीत लिया है दोस्तों india ने। india ने पाकिस्तान को हरा करके ये जीता है। यहाँ पर आप आर्टिकल देखिए बिजनेस स्टैंडर्ड का, it's India versus Pakistan as a team via for the junior Asia cup hockey title. India ने जीत लिया है इसको हरा करके। किसको? पाकिस्तान को 2-1 से हराया है इसने और एशिया कप चैंपियन बन गया है। ये जूनियर पुरुषों का ये टूर्नामेंट था हॉकी का, ओमान के सलालाह में आयोजित किया गया। भारत इससे पहले 3 बार और चैंपियन बन चुका है। कब कब? 2004 में, 2008 में और 2015 में। और 3 बार पाकिस्तान भी बन चुका है, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ छियानवे। ठीक है, मतलब ये दौर तो पाकिस्तान का अच्छा चल रहा था, बहुत अच्छा था। आप सोचो इसी टाइम पर इमरान खान ने वर्ल्ड कप भी दिलाया था। अगला, महारत्न कंपनी सेल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बनाए गए? तो देखो सेल यानी steel authority of India limited, इसके नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक दोस्तों बन गए हैं कौन? अमरेंदु प्रकाश। यहाँ पर आप आर्टिकल देखिए, Amarendu Prakash takes charge as a SAIL chairman. SAIL एक महारत्न कंपनी है और इसकी पहली महिला महानिदेशक के बारे में मैंने आपको बताया था ना, सोमा मंडल। तो अगर पहली महिला चेयरपर्सन पूछा जाए तो सोमा मंडल बताएंगे आप, और पहली महिला जब हो जाती है तो वो हमेशा से ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना। हालांकि अभी ये अमरेंदु प्रकाश नियुक्त किए गए हैं, लेकिन वो भी बन सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो अमरेंदु प्रकाश के बारे में बात करें अगर, तो इससे पहले भी इसी में थे ये, हालांकि इसके बोकारो यूनिट में ये काम किया करते थे, ठीक है। बोकारो इस्पात योजना के ये निदेशक थे, डायरेक्टर थे।
सेल एक महारत्न कंपनी है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। अच्छा, टोटल कितनी महारत्न कंपनियां हैं भारत में? टोटल हैं बारह महारत्न कंपनियां। ध्यान रखिएगा, महारत्न कंपनियां वैल्यूएशन के हिसाब से डिसाइड की जाती हैं, लेकिन ऐसी कंपनियां होती हैं जो भारत सरकार की होती हैं, यानी ये पीएसयू होती हैं, सेंट्रल पीएसयू होती हैं, यानी कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ऑपरेटेड पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स होती हैं, यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र की उपक्रम होती हैं। अब इनमें से ये बारह कौन कौन सी हैं देख लो यहाँ पर, ONGC, भेल, BPCL, CIL, GAIL, HPCL, IOCL, NTPC, PGCIL, PFCL, REC और सेल। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आरईसी जो है ये रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड, ये नई ऐड हुई है, इसका नाम आप याद रखेंगे। यहाँ पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखा गया है इसलिए सेल आपको लास्ट में दिख रहा है। वैसे तो ये जो है पीएफसीएल और आरईसीएल ये दोनों जो है ये नई जुड़ी हुई हैं। अच्छा, ऐसे ही तेरह नवरत्न कंपनियां हैं। यहाँ पर देखिए ये तेरह नवरत्न कंपनियों का लिस्ट भी आपके सामने है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी BEL, Concor, EIL, HAL, MTNL, NALCO, NBCC, NMDC, Neyveli Lignite, OIL, RINL, SCI, RVNL। ठीक है, तो ये सभी जो हैं ये नवरत्न हैं और यहाँ पर ये महारत्न हैं। क्लियर, आगे देखते हैं। हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक रिंग साइड का विमोचन किया गया? तो रिंग साइड देखो पुस्तक, इसको लिखा है डॉक्टर विजय दारडा ने और इसका विमोचन किया गया है शशि थरूर जी के द्वारा। शशि थरूर आप सब जानते हो, ये कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर हैं, सांसद हैं और अभी कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव भी ये लड़े थे। हालांकि ये चुनाव नहीं जीत पाए और मल्लिकार्जुन खड़गे जो हैं वो अध्यक्ष बन गए कांग्रेस के, लेकिन आप समझ सकते हो कि ये कितने बड़े लीडर हैं। तो फिलहाल डॉक्टर विजय दर्डा की पुस्तक को इन्होंने विमोचित किया है। ठीक है, लिखा लेकिन डॉक्टर विजय दर्डा रहे हैं। विजय दर्डा कौन है? ये दोस्तों Lokmat media group editorial board के अध्यक्ष हैं और पूर्व कांग्रेस के सांसद भी रह चुके हैं। तो इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। बेसिकली 2011 से 2016 के बीच में इन्होंने जो भी प्रकाशन किया था साप्ताहिक लेख, उसी का एक कलेक्शन है ये बुक। ठीक है, अब पिछले दिनों में भी कुछ पुस्तकें आई थी, उनको भी हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। देखो रिवीजन बहुत जरूरी है। मैं आपके लिए हमेशा कंटेंट ज्यादा से ज्यादा बेहतरीन से बेहतरीन लाने का प्रयास करता रहता हूँ, लेकिन दुख तो अब होता है जब आप लोग वीडियो शेयर नहीं करते हो। कोशिश किया करो वीडियो को शेयर करने की दोस्त, अगर शेयर करोगे ना तब मजा आएगा, तब थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ा बढ़ेगा मेरा भी। चलिए देखिए कुछ पुस्तकें पिछले दिनों में जो चर्चे में रही। रिंग साइड डॉक्टर विजय डारडा, इन्होंने अभी लिखा है। एनटीआर ए पॉलिटिकल बायोग्राफी, ये रामचंद्र मूर्ति कांडू भोटला ने लिखा है।
गट्स ए एमाइड ब्लडबाथ, ये आदित्य भूषण की पुस्तक है। और रस्किन बॉन्ड की पुस्तक आई थी the golden years. Supreme court on commercial arbitration doctor Manoj Kumar की पुस्तक है। द इंडियन मेट्रोपोलिस ये फिरोज वरुण गांधी की पुस्तक है। Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills ये कस्तूरी रे ने लिखा है। और my life as a comrade ये के के शैलजा ने लिखा है। मुझे पता है आज बहुत लोग कमेंट करने वाले हो कि सर इसको इंग्लिश में लेके आओ, बिल्कुल अगली बार से ये इंग्लिश में ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, तो कमेंट करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, एक जरूरी बात, CHSL का जो नया बैच आया है, आज आखिरी दिन है आपका डिस्काउंट का। 399 में ये लॉन्च हुआ था, लेकिन आपको दिया जा रहा था कितने में, 299 में। तो इसके लिए सिर्फ और सिर्फ 1 से 3 जून तक के लिए ये ऑफर लाया गया था और आज इसका आखिरी दिन है, यानी 3 जून है। आपको कूपन कोड यूज करना है CHSL25। इससे रिगार्डिंग जो कुछ लोगों के डाउट आते हैं वो मैं क्लियर कर दूं, जो लोग लगातार पूछ रहे हैं व्हाट्सएप पर। सबसे पहला डाउट ये कि क्या लाइव होने के बाद वो वीओडी फॉर्म में भी देख सकते हैं? बिल्कुल देख सकते हैं, और एक दो बार नहीं, हजारों बार आप देख सकते हो, ठीक है। तो आपका अपने समय अनुसार कभी भी जा करके बैच में वीडियो देख सकते हो, चाहे वीडियो लाइव हो या ना हो। लाइव होने के बाद वो वीडियो फॉर्मेट में स्टोर रहती है वहां पर, ठीक है ना, और टाइम टाइम से लाइव तो होती ही है। इसके अलावा दूसरा जो क्वेश्चन आ रहा है लोगों का कि कितने दिनों में सिलेबस कंप्लीट होगा, क्योंकि अगस्त में तो एग्जाम है। तो देखो, मैंने शुरुआत में ही बताया था कि 2 महीना यानी कि 60 दिनों की बेहतरीन स्ट्रेटजी के साथ 3 क्लासेस पर डे चलाई जा रही हैं, और आप बिल्कुल टेंशन मत लो, आपके एग्जाम के पहले पहले ना सिर्फ सिलेबस कंप्लीट होगा बल्कि आपका प्रैक्टिस सेट भी शुरू करा दिया जाएगा, ठीक है। तो और मॉक टेस्ट, प्रैक्टिस सेट सब कुछ आपको दिया जाएगा। बस आप पढ़ने के लिए तैयार रहो। बस कंटेंट तो आपको इतना दे दिया जाएगा कि अगर आप इसको इतना कंटेंट पढ़ लोगे ना तो CHSL में 50 में 50 बहुत ही आराम से आप स्कोर कर पाओगे। तीसरा चीज कहाँ पर मिलेगा? mjt ऐप पर ही ये मिलेगा और कहीं पर नहीं मिलेगा, हमारी कोई दूसरी शाखा नहीं है, ठीक है। आप mjt ऐप पर ही संपर्क करें। फोर्ब्स के अनुसार सबसे मूल्यवान फुटबॉल क्लब कौन सा बना? तो देखो, सबसे मूल्यवान फुटबॉल क्लब बन गया है रियल मैड्रिड। रियल मैड्रिड ने मैनचेस्टर सिटी को पीछे कर दिया है और सबसे ज्यादा वैल्यूएशन वाला फुटबॉल क्लब बन गया है। ये स्पेन का फुटबॉल क्लब है रियल मैड्रिड, और इसने मैनचेस्टर यूनाइटेड को पीछे कर दिया। देखो, मैनचेस्टर यूनाइटेड ये वही वाला है ना जहां से जहां से निकले थे क्रिस्टियानो रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, ठीक है, ये बाहर आए थे, ठीक है, बाहर हुए थे। और ये कहाँ के हैं? पुर्तगाल के हैं, पुर्तगाल के हैं। अच्छा, कोई मुझे बता सकता है क्या कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो अब कहाँ से खेलते हैं? अब ये खेलते हैं अल नासर से, अल नासर से, जो कि एक कहाँ की है? सऊदी अरेबिया की एक फुटबॉल क्लब है। ऐसे ही आपको याद होगा बार्सिलोना से बाहर हुए, बार्सिलोना से, बार्सिलोना से बाहर हुए लियोनल मेसी, लियोनल मेसी, ठीक है। ये अब कहाँ से खेलते हैं? ये अब खेलते हैं पेरिस सेंट जर्मन से। ये किस देश के हैं? अर्जेंटीना के हैं, जिसने अभी जीता है वर्ल्ड कप, ठीक है, वर्ल्ड कप जीता है। ये दो चीज तो आपको याद रखना है, दोनों ही लीजेंड खिलाड़ी हैं। वैसे अभी कुछ दिन पहले मैंने बताया था कि लियोनल मेसी जो हैं यूरोप में सबसे ज्यादा गोल करने वाले, यूरोप में जो क्लब हुए हैं, क्लब टूर्नामेंट्स होते हैं, उनमें सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी अब बन गए हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो का रिकॉर्ड ये तोड़ दिए हैं। अच्छा, ये भी आपको बताया गया था कि बार्सिलोना ने अभी ला लीगा जीता था, सत्ताईसवां ला लीगा जीता था, ठीक है। इसके अलावा मैनचेस्टर यूनाइटेड के बारे में भी एक आया था कि इसने तीसरी बार प्रीमियर लीग जीता था, मैनचेस्टर सिटी यूनाइटेड तीसरी बार प्रीमियर लीग का खिताब जीता था। ये सभी लीग टूर्नामेंट हैं, ठीक है। लीग मतलब कि जैसे आईपीएल में यहाँ पर लीग टूर्नामेंट चलता है क्रिकेट का, वैसे ही वहाँ पर फुटबॉल के लीग टूर्नामेंट्स आयोजित हुआ करते हैं। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट तो बताया ही नहीं, रियल मैड्रिड ने फीफा का फीफा का क्लब विश्व कप जीता है, फीफा का क्लब विश्व कप। अब आप कहोगे ये क्लब विश्व कप क्या है, तो क्लब वर्ल्ड कप के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि फीफा वर्ल्ड कप के अलावा एक होता है क्लब वर्ल्ड कप, जो क्लबों के बीच में खेला जाता है, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप तो देशों के बीच में खेला जाता है, ये क्लब्स के बीच में खेला जाता है, तो ये रियल मैड्रिड ही जीता था। ओके, तो ये सारी डिटेल है, इसकी छह दशमलव जीरो सात बिलियन अमेरिकी डॉलर की वैल्यूएशन हो गई है। अगला, किस राज्य की पुलिस ने अभियान ओप्स क्लीन शुरू किया? तो पंजाब पुलिस ने अभी हाल ही में ओप्स क्लीन शुरू किया है। पंजाब स्टेट की पुलिस बहुत तेजी से अब लग चुकी है वहां पर ड्रग वगैरह को आ, कम करने को लेकर के। पंजाब जो है ना, वहां पर ड्रग तस्करी और ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं, मतलब बहुत सारी मूवीज़ भी बनी हैं, आप देखे ही होंगे, बहुत सारे न्यूज़ेस भी आते रहते हैं इससे रिलेटेड। तो यहाँ पर नशीली दवाओं के व्यवसायीकरण को कम करने के लिए, एकदम से तो तुरंत नहीं खत्म कर पाएंगे, लेकिन धीरे धीरे इस पर कंट्रोल पाने के लिए ये पंजाब पुलिस के द्वारा ओप्स क्लीन अभियान चलाया जा रहा है। पंजाब पुलिस के महानिदेशक हैं गौरव यादव। अगला, यहाँ पर पंजाब के बारे में देख लो। पंजाब ये देखो, ये एक्चुअली में पाकिस्तान से सटा हुआ राज्य है और बहुत सारे केसेस मिलते हैं कि पाकिस्तान में ड्रोन के द्वारा ड्रोन के द्वारा ड्रग्स वगैरह बॉर्डर पार फेंकवाए जाते हैं। हथियार, ड्रग्स बहुत सारे ड्रोन के वजह के माध्यम से फेंकवाए जाते हैं पाकिस्तान से। तो बहुत सारे ऐसे केसेस मिलते हैं, मैक्सिमम पकड़े जाते हैं, कुछ नहीं पकड़े जाते हैं, वो बच जाते हैं, ठीक है। तो पंजाब यहाँ पर है, एक्चुअली में दो पंजाब है, एक पंजाब पाकिस्तान में भी है, जब पार्टीशन हुआ था तो आधा पंजाब अपने पास आया था, आधा पंजाब पाकिस्तान में चला गया था, ठीक है। तो अपने यहाँ राज्य कहते हैं, वहाँ पर प्रांत कहते हैं। फिलहाल चंडीगढ़ अपना ये राजधानी है, भगवंत मान आम आदमी पार्टी से यहाँ के सीएम हैं, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। और यहाँ पर अगर पूछे नेशनल पार्क की तो झज्जर बछोली, बीर मोती बाग, हरिके, ये सभी प्रमुख जो हैं ये नेशनल पार्क्स हैं। राजकीय पशु है ब्लैक बक और राजकीय पक्षी है उत्तरी गोशाक। अगला, हाल ही में फुकोट करनाली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? तो भारत ने अभी नेपाल के साथ समझौता किया है एक Karnali Phukot Karnali hydro electric project के लिए। हाइड्रो इलेक्ट्रिक मतलब होता है जल विद्युत परियोजना। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि नेपाल के पीएम जो हैं ये आने वाले हैं भारत की विजिट पर। बताया था ना कि 3 जून तक ये रहेंगे भारत की ऑफिशियल विजिट पर, तो ये यहाँ पर आए थे और यहाँ पर कई सारे समझौतों पर बातचीत चली। देखो जैसे कि यहाँ पर है India to import 10,000 megawatt electricity from Nepal. India जो है ये इंपोर्ट करेगा 10,000 मेगावाट बिजली नेपाल से, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल सही सुन रहे हो आप, नेपाल से इंपोर्ट करेगा india बिजली। एक्चुअली में नेपाल जो है ना वहां से ही बहुत सारी नदियों के पानी आते हैं, बहुत सारा डैम है वहां पर, तो वहां से बिजली जो है वो प्रोड्यूस बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है। और साथ ही साथ एक और डील हुई है Phukot Karnali hydro electric project, तो इससे 10,000 मेगावाट नहीं आएगी, ध्यान रखिएगा इसको। ये दोनों अभी नई डील हुई है एनएचपीसी लिमिटेड भारत की कंपनी और विद्युत उत्पादन कंपनी लिमिटेड नेपाल की, इन दोनों के बीच में, ठीक है, समझौता हुआ है। तो इसके तहत बिजली उत्पादन के लिए करनाली नदी का प्रवाह का उपयोग किया जाएगा और ये कितना जनरेट करेगा, 480 मेगावाट, ठीक है। तो भारत और नेपाल के बीच में होगा। नेपाल के प्रधानमंत्री अभी जो प्रचंड जी हैं वो आए थे भारत की यात्रा पर, ये भी याद रखना है। अगला, एक प्रसिद्ध वैश्विक ब्रांड कंसल्टेंसी इंटर ब्रांड की घोषणा के अनुसार भारतीय ब्रांडों की सूची में टॉप पर कौन है? तो देखो इंटर ब्रांड ने most valuable brands in India की एक रिपोर्ट जारी की है, यानी भारत में सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू वाली कंपनियां कौन कौन सी हैं। तो इसमें इसने रखा है टॉप पर टीसीएस को, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज को, और दूसरे स्थान पर रखा है इसने रिलायंस को। आइए पूरी लिस्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो ये इंटर ब्रांड के द्वारा जारी किया गया है, इसमें बताया गया है ब्रांड वैल्यू के हिसाब से टीसीएस जो है ये टॉप पर है, जिसकी ब्रांड वैल्यूएशन 1 लाख करोड़ से ज्यादा है। सेकंड पर रिलायंस इंडस्ट्रीज है 65,320 करोड़ रुपए की ब्रांड वैल्यू के साथ, और इन्फोसिस जो है ये तीसरे पर है 53,323 करोड़ रुपए के ब्रांड वैल्यू के हिसाब से, और चौथे पर एचडीएफसी, पांचवें पर जियो, छठे पर एयरटेल, एलआईसी, महिंद्रा, एसबीआई, फिर दसवें पर है आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है। ये देखो india की कंपनियां हैं। मैंने आपको बताया है कि वैसे तो अक्सर जारी होता रहता है, दुनिया की जो ब्रांड वैल्यूएशन के हिसाब से जो कंपनियां आती हैं उनकी लिस्ट तो अक्सर जारी होता हुआ करती रहती है। उसमें टॉप पर सबसे मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड कौन सी रहती है? एप्पल, ठीक है, सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू वाली ये कंपनी। अगला, 2023 से 2027 तक विश्व मौसम विज्ञान संगठन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो इसकी अध्यक्षता करेगा यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात। विश्व मौसम विज्ञान संगठन की अध्यक्षता ये 2023 से 2027 तक 4 सालों के लिए पा गया है। यहाँ पर देखिए आर्टिकल है, UAE wins presidency of World Meteorological Organization. तो इसके जो अध्यक्ष बनाए गए हैं वो हैं डॉक्टर अब्दुल्ला अल मोंदोस। तो डॉक्टर अब्दुल्ला अल मोंदोस ये होंगे अध्यक्ष और यूएई करेगी अध्यक्षता। ये अध्यक्ष बनने वाले एशिया के पहले और अरब भी पहले अरब देशों के भी बन गए हैं व्यक्ति, मौसम वैज्ञानिक हैं ये अल मोंदोस, ये अध्यक्षता करेंगे। अच्छा, 5 से 6 जून के बीच में जिनेवा में एक सतहत्तरवें बैठक होने वाली है, उसमें भी ये अध्यक्षता करेंगे। यूएई ही पता होगा आपको, कॉप 28 की मेजबानी इस बार करने वाला है, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का। अच्छा, मैंने कल गलती से आपको ये बोल दिया था कि पिछला वाला जो कॉप 27 था ना, कॉप 27 वो इस ग्लासगो में हुआ था, नहीं, वो हुआ था मिस्र में। बहुत सारे लोगों ने करेक्ट कराया और फिर से मुझे भी याद आया, वो गलती से मिस्टेक से मैंने बोल दिया था। कॉप 26 वाला एक्चुअली में जो है वो ध्यान आ रहा था, वो मैंने बोल दिया था। ये ग्लासगो में हुआ था, ग्लासगो स्कॉटलैंड में ये हुआ था, ठीक है, कॉप 26। और कॉप 27 मिस्र के शर्म अल शेख में हुआ था। कॉप 28 कहाँ पर होगा? यूएई में होगा, ठीक है ना। तो ये तो थे टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो आई होगी पसंद। अब हम लोग अगले सेगमेंट पर चलते हैं और रिवीजन करते हैं फरवरी का। तो फरवरी में हम लोग पहुंचे थे, महाराष्ट्र सरकार ने जय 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 महाराष्ट्र माझा को अपना ऑफिशियल राज्य गीत घोषित किया है। ये 19 फरवरी से ये अपना लिया गया। आईआईआरएफ रैंकिंग 2023 के अनुसार भारत की टॉप सरकारी एमबीए इंस्टीट्यूट में पहले पर आईआईएम अहमदाबाद है। उत्तर प्रदेश सरकार ने एथेनॉल उत्पादन के लिए डेनमार्क के साथ समझौता किया है। वीके पांडियन को अभी हाल ही में एफआईएच प्रेसिडेंट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया, ये ओडिशा के हैं। लाओस के लिए भारत का अगला राजदूत प्रशांत अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। और अभी मध्य प्रदेश एशिया का पहला फ्लोटिंग फे, फेस्टिवल आयोजित किया है। और अभी डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे ये केंद्रीय मंत्री हैं, इन्होंने मानेसर में पंचामृत की ओर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। मैड्रिड अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में थीम देश भारत को चुना जाएगा, जो कि 2025 में होगा। भारत में कोलकाता पुस्तक मेला जो आयोजित किया गया था उसमें स्पेन को, या कहें कि मैड्रिड ही कह लो, स्पेन की ही राजधानी है, उसको चुना गया था थीम कंट्री, ठीक है। जाग्रेब ओपन 2023 में भारतीय पहलवान अमन सहरावत ने ब्रॉन्ज जीता और प्रसिद्ध फिल्मकार विश्वनाथ का निधन हो गया है। ये दादा साहब फाल्के 5 राष्ट्रीय पुरस्कार और पद्मश्री से भी सम्मानित थे। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया गया। और अभी ऑस्ट्रेलिया ने अपने बैंक नोटों से ब्रिटिश राजशाही के प्रतीक को हटाने की घोषणा की है। और रानी जी चली गई तो अब नए राजा जो आए हैं उनको ऑस्ट्रेलिया ने कहा है अब तुमको अपने नोट में नहीं छापेंगे हम। वैश्विक ऊर्जा बैठक का आयोजन बेंगलुरु ने किया और अभी भोपाल में इस्लाम नगर का नाम बदलकर जगदीशपुर किया गया।
हरियाणा में छत्तीसवें सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का उद्घाटन जगदीप धनखड़ जी ने किया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सूरजकुंड मेला हरियाणा में होता है आयोजित। साई संजय ने Indian national car racing championship जीत लिया है और ग्लोबल लीडर्स की लिस्ट में टॉप पर एक बार फिर से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं। टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक का आयोजन गुजरात में किया गया और अभी हाल ही में आईआईटी मद्रास के द्वारा प्रयोगशाला में विकसित हीरों पर शोध करने के लिए 242 करोड़ रुपए का अनुदान किया गया है। परमाणु टरबाइन के लिए पुर्जों की भारत में पहली आपूर्तिकर्ता कंपनी बन गई है आजाद इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड। ये थे दोस्तों अब फरवरी के रिवीजन। लास्ट डे के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कल मैंने पूछा था कौन सी झील उल्का पिंड के गिरने से बनी है, तो महाराष्ट्र की लोनार झील जो है वो कहा जाता है पचास हजार साल पहले उल्का पिंड के गिरने से बनी है। अच्छा, यही झील में कुछ शैवाल पाए जाते हैं जिसकी वजह से इसका कलर गुलाबी हो जाता है और इसी वजह से इसे पिंक लेक भी कहते हैं। नाइजीरिया की करेंसी नायरा होती है। ये दोनों ही क्वेश्चंस कल के वीडियो से थे। आज आपको क्या बताने हैं? आज आपको बताना है भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है। इसके अलावा नवरत्न कंपनी RINL के एमडी और चेयरमैन कौन है। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो भी पता होगा डिटेल में जरूर आंसर करना। बैच अगर लेना है तो आज लास्ट दिन है, उसको ले डालो, ठीक है, और जा करके उसमें देखो कंटेंट कितना बेहतरीन आ रहा है, क्लासेस उसमें चल रही हैं और gs के लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत अब नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।